है नमस्ते दोस्तों मेरे इसलिए अस्वारत में नो ... आप लोग का स्वागत हैं और दोस्तों जीवाली की बहुत बहुत बढ़ाई आप लोग को दोस्तों आज मैं मैदा से नम्कीन बना रही हैं जिसके मैंने 24 इंद मैदे को मैंने अज़छे से जान लिया है सबसे पहले हम मैदे में करायट डालेंगे और स्वाद अनुसान नमक डालेंगे और हम ओवन में घी डालेंगे घी को मैंने अच्छे से गरम कर लिया है मैं छे से साथ चमस्च मोवन डाल रही हूं क्योंकि मैदा मेरा दो किलो है इसलिए अब इस पच्छे से मिला लेंगे देखिए हमने सभी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लिया है मोवन भी हमारा किक्त अच्छे से हो गया है देखिए अब हम इसमे थोड़ा थोड़ा पानी डालके जैसे हम आटा गूतने है इसी तरह से इसको भी गूत लेंगे देखिए हमने मैदा को अच्छी तरह से बूत लिया है देखिए अब हम इसको दसमेट पीछी तरह से ढखके रख देखिए दसमेट हमको आटा को बूत के रखे हुए हो गया है अब हम इसकी छोटी छोटी लोईयां काट लेंगे लोईयां हम इत्ती बड़ी बड़ी बनाएंगे हम इसको इस तरह से बेल लेंगे आप इसको मुटा भी बेल सकते हैं पतला भी बेल सकते हैं देखिए हम इसको इत्ती पतली बेलेंगे हमने इसको जादा मोटा या जादा पतला नहीं रखा है आप इसको किसी भी सेट में पाड़ सकते हैं किस्थिव सकते हैं किस्थिवब आनाफ़ saints कि इसे चाद़ी बהkt किस्थिवआ को gośnieít घएचूद। किस्थिवच्थिष चar ढ़ी जतीत इस तरह से हम सभी को बेल के रख लेंगे देखिए हमने इस तरह से इसको काट के रख लिया है अब हम इसको फ्राइ करेंगे नमकिन फ्राइ करने के लिए हमने तेल गरम होने के लिए रख दिया है तेल हमारा गरम हो चुका है झार गया थाजा सेह हैं उगर्टर्टर्टर इस मुड़तर है tool यह, हम उखच हैं आप起स्केर बूँ पीत कि छो निस्टार पेचिए बाउने प्लाच की बड़ हो देखें नम्कीन हमारा अच्छे सशिख चुका है इसको इस्ता ही ब्राउन निकालेंगे अब में इसको एक प्लेट में निकाल देंगे हो कि शुक तुका प्लावी अब करता ही इसको मोग इसकशो में हमोचर आपनेंगे दुका ख्लुका जब में एसका उने इसी तरह हम सभी नमकीन को फेख लेंगे देखिए नमकीन हमारा बनके तयार है और यह बहुत ही स्वाप्ट बनी है अगर आप लोग को मेरा नमकीन बनाने का तरीका अच्छा लगा होगा तो आप मेरे चैनल के नए है तो प्लीद मेरे चैनल को सस्क्राइब पीजेगा वीडियो को लाइक कीजेगा तमली कीजेगा शेयर कीजेगा अब मिलते हैं अगले व